Hello dear students, welcome back our YouTube channel Study Circle 24। Dear students, आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं जो छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल रायपुर के द्वारा आज 7 जनवरी को एक आदेश जारी किया गया है जो कि प्रैक्टिकल से संबंधित है। ठीक है, जैसे कि आप लोग भी जानते हैं कि इससे पहले 10 जनवरी से लेकर 30 जनवरी के बीच में प्रैक्टिकल होने का जो डेट आया हुआ था, उसी से लेकर एक और नोटिस जारी की गई है। तो चलिए हम आपको बताते हैं इस नोटिफिकेशन में क्या कहा गया है। ठीक है, तो आप इस नोटिस में देख सकते हैं कि यहाँ बताया गया कि 10वीं और 12वीं की जो परीक्षा, जो प्रायोगिक परीक्षा होना था, ये कोविड नाइन्टीन महामारी के मद्देनज़र रखते हुए ये जो परियोजना कार्य जो संपन्न करना था, इसके लिए अभी तक ये आदेश था कि बाहर से एक्सटर्नल आएंगे। ठीक है, लेकिन अब इस महामारी को देखते हुए अब ये निर्णय लिया गया है कि सबसे पहले ये जो आदेश ये आया हुआ था कि 10/1/2022 से 31/1/2022 के मध्य प्रायोगिक परीक्षाएं संपन्न कराने का निर्देश था, तो अब इसको इसी डेट के अंदर ये प्रायोगिक परीक्षाएं संपन्न कराई जाएंगी, परंतु जो बाहर के एक्सटर्नल आने वाले थे वो अब नहीं आएंगे। ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पास दिया गया है कि कोरोना महामारी के बढ़ते संक्रमण को ध्यान में रखते हुए कक्षा 10वीं 12वीं की प्रायोगिक परीक्षा एवं परियोजना कार्य निर्धारित तिथि में ही संपन्न किए जाने हेतु कुछ अतिरिक्त निर्देश जारी किए गए हैं। इसके अनुसार, ठीक है, क्या कहा गया कि 12वीं और 10वीं की प्रायोगिक परीक्षा के आयोजन हेतु बाह्य परीक्षक की अनिवार्यता को समाप्त की जाती है। ठीक है, यानी बाह्य परीक्षक होता है एक्सटर्नल। ठीक है, तो एक्सटर्नल की जो कंपलसरी था कि इससे पहले कि एक्सटर्नल आएंगे, लेकिन अब इस नोटिस, नोटिस के निकलने के बाद अब बाह्य परीक्षक अब नहीं आएंगे, ये केवल आपके स्कूल स्तर पर ही लिया जाएगा। ठीक है, और आपका परियोजना भी साथ में ही होगा, राइट। तो बाकी चीज़ें सोशल डिस्टेंसिंग का पालन किया जाएगा और साथ ही सैनिटाइज किया जाएगा स्कूल में। तो इन सब को जो कोविड महामारी के जो आपके गाइडलाइन है उन सबको पालन करते हुए जो निश्चित समय समय अवधि है उसी में ये कंप्लीट कराया जाएगा। एक बात और कि जिन स्कूलों का भी स्कूल क्लोज़ कर दिया गया है कोविड नाइन्टीन को लेकर, ठीक है, रायपुर और बेमेतरा की अक्सर कई ज़िलों के स्कूल ऐसे हैं जहां स्कूल को बंद कर दिया गया है। ठीक है, उनके वहां के कलेक्टर के द्वारा आदे-, यह आदेश जारी कर दिया गया है स्कूल को बंद करने का। तो ऐसे स्कूलों में 31 जनवरी के बाद, है ना, परमिशन लेने के बाद उनका वहाँ प्रैक्टिकल एग्ज़ाम कंडक्ट किया जाएगा। ठीक है, तो इसलिए आप लोग बिल्कुल भी टेंशन नहीं लीजिए, आप अपनी पढ़ाई अच्छे से जारी रखिए और जो भी अगर डाउट होता है तो आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप हमसे पूछ सकते हैं, राइट।
ओके, और अगर अभी तक आपने परियोजना नहीं लिखा है तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट पर जाकर परियोजना के वीडियो डले हुए हैं तो आप वहाँ से भी लिख सकते हैं। ठीक है, ओके, तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। आज के वीडियो में इतना ही। ठीक है, thank you and good luck.